बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। New Oxford Modern English 3rd Edition for grade 4. Today we discuss unit number 15. आज हम यूनिट नंबर 15 डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका टाइटल है Ruth pfau. पी इसका साइलेंट होता है। ये एक फेमस पर्सनैलिटी का नाम है जिसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। प्री रीडिंग पढ़ने से पहले what does it mean to be kind? Why is kindness important for everyone in the world? आपके ख्याल में काइंडनेस का क्या मतलब है और काइंडनेस जो है हमदर्दी, मेहरबानी, वो क्यों ज़रूरी है पूरी दुनिया में हर किसी के लिए? To be kind means to be good to somebody because, यानी कि kindness is important for everyone in the world because without kindness people will stop caring each other. यानी कि पढ़ने से पहले हम काइंडनेस के बारे में बच्चों से भी राय लेंगे, डिस्कस करेंगे कि काइंडनेस क्या होती है, मेहरबानी हम क्यों करते हैं। वर्ड्स टू नो, वो लफ्ज़ जिनका जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। सिटीज़न शहरी को कहते हैं। A person who is member of a certain country by birth और बाय अप्लाइंग, यानी कि कोई भी शख्स जहाँ पैदा होता है बाय बर्थ वो उसका शहरी होता है, उसको उसकी शहरियत हासिल होती है। और कुछ मुल्कों की सिटीज़नशिप आपको आफ्टर 5 ईयर या वहाँ शादी वगैरह करने की शक्ल में भी मिल जाती है। डैमेज, टूटा फूटा, ख़राब। डेडिकेट, वक्फ करना, यानी कि to give all your time and effort to something, किसी भी चीज़ के लिए अपनी तमाम कोशिश और वक्त को लगा देना उसे कहते हैं डेडिकेट, वक्फ कर देना। एस्टिमेटेड, अंदाज़ा लगाना। इंजरी, ज़ख्मी। इमिग्रेंट, मुहाजर, हिजरत करके एक जगह से दूसरी जगह जाने को कहते हैं। A person who has come to be different country to live there but how is not a citizen, यानी कि वो वहाँ का शहरी नहीं है लेकिन वहाँ जाकर रहता है तो उसे कहते हैं। नम्स, बेहिस, अनेबल टू फील एनीथिंग, किसी भी चीज़ को महसूस करने के काबिल ना होना। एयरवेज, सांस की नाली। रिपीटेडली, बार बार, again and again. Ruth Pfau was born in a German town called Leipzig in 1929. Ruth Pfau Germany के एक कस्बे लेप्जिग में पैदा हुई उन्नीस सौ उनतीस में। The town was bombed during World War Second. उस कस्बे पर बमबारी हुई थी दूसरी जंग के दौरान 1939 टू 1945। 1939 से 1945 की जो सेकंड वर्ल्ड वार हुई थी तो उस कस्बे पर बमबारी की गई। द बम्बिंग डिस्ट्रॉयड, जो बमबारी हुई उसने तबाह बर्बाद कर दिए। Her family's house and they had to, उनके आबाई घर जो थे, उनके फैमिली हाउस जो थे वो बुरी तरह से तबाह बर्बाद हो गए बम, बमबारी होने की वजह से। And they had to rely on help from others people, और उन्हें दूसरों के रहमो करम पर आना पड़ा, दूसरों की मदद लेनी पड़ी। Pfau said that this childhood experience, Ruth Pfau कहती हैं कि उनका ये जो बचपन का तजर्बा था, टॉट, उस तजर्बे ने उन्हें सिखाया हर टू हेल्प अदर्स, दूसरों की मदद करना सिखाया। She decided to train as a doctor, उन्होंने फैसला किया कि वो डॉक्टर बनेंगी। After completing her medical training, medical की ट्रेनिंग, तिब्बी ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद she decided to become a nun, उन, उन्होंने फ़ैसला किया कि वो एक राहिबा बनेंगी। ईसाई मज़हब में राहिबा कहते हैं कोई ऐसा शख्स जो अपनी ज़िंदगी दूसरों की मदद के लिए वक्फ़ कर देता है। मेडिकल की ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद उन्होंने राहिबा बनने का फ़ैसला किया। She wanted to use her skills, वो अपनी महारतों को इस्तेमाल करना चाहती थी। To help poor sick people, गरीब लोगों के लिए और बीमार लोगों के लिए अपनी सलाहियतों को, महारतों को बरूएकार लाना चाहती थी। Ruth Pfau moved from Germany to Pakistan later on. कुछ देर के बाद रुथ फाओ जर्मनी से पाकिस्तान मुंतकिल हो गई। Ruth Pfau was an emigrant who become a Pakistani citizen. वो मुहाजिर थी, वो जर्मनी से पाकिस्तान आई और पाकिस्तानी शहरी बन गई। On that first visit to Karachi, उनका जो पहला विजिट था कराची में, Ruth Pfau went to look around the city, यानी कि वो पहली मर्तबा जब कराची शहर का विजिट करने निकली और इर्द गिर्द शहर का जायज़ा लिया। She visited the place where people with leprosy, उन्होंने देखा, विज़िट किया कि ऐसी जगहों का विज़िट किया जहां पर लोग जुज़ाम के मर्ज़ में मुब्तला थे, वर लिविंग और ज़िंदगी गुजार रहे थे। She was shocked and saddened, उन्हें सदमा पहुंचा और वो गमगीन हो गई। By the dirty conditions these people live in, कि वो इतनी बुरी हालत में, गंदी कंडीशन में रह रहे थे, अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। सम she felt immediately, उन्होंने अचानक ही जल्द ही महसूस किया that she had to help them, कि वो उनकी मदद करेंगी। मैनी ईयर्स लेटर, कुछ सालों के बाद, when talking about the impact that first visit had on her, कुछ सालों के बाद जब उन्हें पहले विज़िट के बारे में पूछा गया या उन्होंने अपने पहले विज़िट की दास्तान सुनाई, Ruth Pfau said, Ruth Pfau कहती हैं, I could not believe that, मैं इस बात पर यकीन नहीं कर कर रही थी, human could live in such conditions, कि इंसान भी इस हालत में, यानी कि मैं यकीन नहीं कर पा रही थी कि एज आ इंसानियत या ह्यूमन बीइंग इंसान भी इस कंडीशन में, इस हालत में ज़िंदगी गुजार सकते हैं। लेप्रोसी is a disease, जुज़ाम एक ऐसा मर्ज़ है that can be cured with medicine, जिसे मेडिसिन की मदद से कंट्रोल किया जा सकता है या जिसकी हिफाजत हो सकती है अगर उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जाए, इलाज किया जाए। If someone who has the disease is not given treatment for it, अगर किसी को ये मर्ज़ हो जाए और उसका इलाज ना किया जाए, their nerves, उसके असाब can become damage, यानी कि उसका असाबी निज़ाम जो है वो नुकसान हो सकता है, ख़राब हो सकता है, उसे नुकसान पहुंच सकता है। The nerve damage makes people with leprosy numbs in certain part of their bodies. जिन लोगों के नर्व्स जो डैमेज हो जाते हैं लेप्रोसी में, वो बेहिस हो जाते हैं, उनके मुख्तलिफ बॉडी के पार्ट जो हैं वो हरकत करना छोड़ देते हैं। सच एज their finger, उनकी हाथों की उंगलियां एंड टोज और पैरों की उंगलियां बेहिस हो जाती हैं, वो हरकत करना छोड़ देती हैं। These bodies part these body parts get injured, जिस्म के ये हिस्से ज़ख्मी हो जाते हैं। रिपीटेड यानी कि बार बार इन पे इंजरी होती है, ये ज़ख्मी होते हैं। And as a result people with leprosy can end up losing them, जुज़ाम के मरीज़ नतीजा के तौर पर अपने जिस्म के ये हिस्से खो देते हैं। This disease can also damage people's eye, इस बीमारी में लोगों की आंखें भी ज़ाया हो जाती हैं। स्किन, उनकी स्किन जो जिल्द होती है, एंड एयरवेज और सांस की नाली।
People with untreated leprosy can end up with weakened muscles. वो लोग जिनको ये मर्ज़ होता है और वो इसका इलाज नहीं करवाते, कैन एंड अप विद, उनके मसल्स ज़ाया हो जाते हैं, एंड पुअर आईसाइट, और उनकी आंखों की बीनाई भी चली जाती है। इन द पास्ट, माजी में, there was no cure for leprosy, जुज़ाम के मर्ज़ का कोई इलाज नहीं था। People did not understand how leprosy was spread और how to take care of people. People did not understand, लोग ये बात नहीं समझते थे, हाउ लेप्रोसी वाज स्प्रेड, के जुज़ाम का मर्ज़ कैसे फैलता है, हाउ टू टेक केयर, या इसकी देखभाल जो है, of people who had it, जिसको ये मर्ज़ हो जाए उसकी टेक केयर, देखभाल कैसे की जाती है। दे फियर्ड द डिजीज़, वो इस बीमारी से खौफ खाते थे। People who had the disease would be treated very badly, जिन लोगों को ये मर्ज़ या बीमारी होती उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता। They would be sent away, उनको दूर दराज भेज दिया जाता और लॉक्ड अप, या उनको कैद में डाल दिया जाता। समटाइम्स, बाज़ औकात, all the people with leprosy in one region, बाज़ औकात वो तमाम लोग जो जुज़ाम के मरीज़ होते, इन वन रीजन, एक इलाके में, would be sent to live together, यानी कि मुख्तलिफ जगहों से उनको एक जगह पर इकट्ठा कर दिया जाता, with no one to look after them, और वहाँ उनकी देखभाल करने वाला, लुक आफ्टर करने वाला कोई भी ना होता। They could only survive by begging, वो अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर करते या ज़िंदा रहने के लिए भीख मांगते, and with the help of a few kind people, या वो कुछ मेहरबान लोगों की मदद की वजह से ज़िंदा रहते, यानी कि या वो भीख मांग कर गुजारा करते या कुछ जो मेहरबान लोग होते वो उनकी मदद कर देते तो वो सरवाइव करते। Pfau was so deeply affected, Ruth Pfau जो थी उनको वो बहुत गहरा, यानी कि उन पर असर हुआ इस बात का, by what she saw that she decided, जब उन्होंने ये देखा तो उन पे इस चीज़ तो वो बहुत मुतासिर हुई। शी डिसाइडेड, उन्होंने फैसला किया, टू डेडिकेट हर लाइफ, कि अपनी ज़िंदगी को वक्फ कर देंगी, to helping people with leprosy in Pakistan, कि पाकिस्तान में मौजूद जुज़ाम के मर्ज़ के मुब्तला लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी को वक्फ कर देंगी। इन 1961, 1961 में Pfau made a permanent Move from Germany to Pakistan, यानी कि उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में Ruth pfau जो थी वो परमानेंट तौर पर जर्मनी से पाकिस्तान मुंतकिल हो गई। फॉर ओवर 55 इयर्स, पचपन साल शी सर्व्ड पाकिस्तानी पीपल, उन्होंने पाकिस्तानी लोगों की खिदमत की बाय गिविंग मेडिकल हेल्प, जहां उन्हें तिब्बी इमदाद मुहैया की जाती, टू पीपल विद लेप्रसी, जुज़ाम के जो मरीज़ थे, लोग थे, उनको तिब्बी मदद मुहैया करते करते उन्होंने पचपन साल गुजार दिए। She started her first clinic, उन्होंने अपना पहला क्लिनिक जो था वो स्टार्ट किया इन आ हट, एक झोंपड़ी में, in the area by the station, जो स्टेशन का एरिया था, वेयर द लेपर्स लिव, जहाँ पर जुज़ाम के मरीज़ या लोग रहते थे। By the end of her life she had helped, अपनी ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में she had helped to set up 157 leprosy clinic across Pakistan. जब वो ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में थी तो पाकिस्तान में 157 जुज़ाम के क्लिनिक बन चुके थे। To pay for the medicines and clinic, medicine और क्लिनिक के अखराजात के लिए फाउ कलेक्टेड डोनेशंस, Ruth pfau जो थी वो अतियात इकट्ठे करती in Germany and Pakistan, Germany और पाकिस्तान से अतियात को इकट्ठा करती, डोनेशन लेती। She worked closely with hospitals, वो हस्पतालों के साथ मिलकर काम करती एंड ट्रेवल्ड अराउंड पाकिस्तान, और पाकिस्तान के इर्द गिर्द सफ़र करती as well as into Afghanistan, Pakistan के साथ साथ वो अफ़गानिस्तान का भी दौरा करती या सफ़र करती। To find and help the sick, जहाँ भी उन, उन्हें इस मर्ज़ में मुब्तला लोग मिलते तो वो उनकी मदद करती और बीमार लोगों की मदद करती। In many parts of the country, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में people with leprosy had never been given help before, उनसे पहले मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस तरह से इस मर्ज़ के मरीज़ जो थे उनकी मदद नहीं की जाती थी। इन 1979, 1979 में she was asked by the government, उन्होंने गवर्नमेंट से कहा टू बी फेडरल एडवाइज़र, वफाकी मशीर के तौर पर ऑन लेप्रसी, लेप्रसी के वफाकी मशीर के तौर पर to the Ministry of Health and Social Welfare, ministry जो वजारत थी उन्हें हेल्थ की और सोशल वेलफेयर मुआशरती फलाह बहबूद की वजारत उन्हें दे दी गई। The result of her work, इनके काम के नतीजे के तौर पर, with the support of others, दूसरों की मदद जो वो करती थी, सपोर्ट करती थी, was that by 1996 leprosy was under control in Pakistan. जुज़ाम का मर्ज़ जो है वो बहुत हद तक कंट्रोल हो गया उनकी खिदमत की वजह से। Pfau continued her work treating people. Ruth Pfau ने अपना काम जारी रखा और लोगों का इलाज करती रही विद लेप्रसी, जो जुज़ाम के मरीज़ थे, and those with other disease, और जो लोग दूसरी बीमारियों में मुब्तला थे उनका भी इलाज करती थी। She also helped, वो मदद करती, people who were left homeless, वो उन लोगों की भी मदद करती जिनके पास घर नहीं होते थे, आफ्टर डिसास्टर, आफात के बाद, such as the floods in 2010, यानी कि 2010 में जो सैलाब आया था उसमें जो लोग होमलेस हो गए थे, कुदरती आफात आफात में जो लोग मुतासर होते उनकी भी मदद करती। In her life time it is estimated that Ruth Pfau treated nearly 57,000 people, यानी कि उनकी ज़िंदगी में अंदाज़ा लगाया जाता है कि उन्होंने सतावन हज़ार मरीज़ों का, लोगों का इलाज किया। For her hard work and incredible achievements, उनकी सख्त मेहनत की वजह से और उनकी गैर मामूली अचीवमेंट्स जो थी उनकी वजह से, she was given many awards, उनको बहुत से अवार्ड से नवाजा गया। The people of Pakistan, Pakistan के लोग, respected her for her dedication, उनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और एहतराम करते हैं उनकी खिदमात की डेडिकेशन जो उन्होंने वक्फ़ की अपनी ज़िंदगी उसकी वजह से। In 1988 she was given, 1988 में उनको दे दी गई गिवन पाकिस्तानी सिटीज़नशिप, पाकिस्तान की शहरियत से उनको नवाजा गया। When she died in 2017, जब वो 2017 में उनकी वफ़ात हुई, 2017 में, she was given a state state funeral, यानी कि उनके नमाज जनाजा की जो तकरीब थी वो सरकारी सतह पर अदा की गई। Ruth Pfau is remembered, Ruth Pfau हमेशा याद रखी जाएंगी, as a human being who defined humanity, जिन्होंने एक इंसान होकर इंसानियत को डिफाइन किया, इंसानियत की खिदमत की। She chose a simple life, उन्होंने सादा तर्ज़ ज़िंदगी का इंतखाब किया। ओवर फेम, यानी कि शोहरत के मुकाबले में उन, उन्हें उन्होंने अपनी सादा ज़िंदगी को ज़्यादा तरजीह दी। And was committed to a great cause.
Committed to a great cause, जो कि एक बड़े जज्बे के लिए, एक बड़े मकसद के लिए पुरअज़्म थी। उन्होंने अपनी फेम यानी कि शोहरत को अपनी सिंपल लाइफ पर तरजीह दी, मुंतखब किया या तरजीह दी। शी प्रमोटेड, उन्होंने प्रमोट किया अ पॉजिटिव इमेज, एक यानी कि पॉजिटिव मस्बत इमेज जो होता है, जज्बा, उसको प्रमोट किया of a generous, Fayaz, intelligent intelligent and noble, ज़हीन और काबिल वुमेन औरत ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की, who dedicated her life to serving the poors, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दी सर्विंग द पुअर, गरीब लोगों की खिदमत पे पूरी ज़िंदगी गुजार दी। जी, इसी के साथ ये हमारी आज की रीडिंग कंप्लीट होती है। इसमें चैलेंज है, इसको देख लेते हैं। Internet research in a group of three, find out about symptoms of leprosy and show it is spread. Discuss with your group what should be done to prevent the spread of such infections disease. यानी कि ये चैलेंज है, इसका आंसर भी हम रीडिंग के साथ ही कर लेते हैं। The bacteria are transmitted via droplet from the nose and mouth during close and frequent content, contact with untreated cases. The best way to prevent the spread of leprosy is the early diagnosis. यानी कि सबसे पहले इसका क्या है कि इसका इनिशियल स्टेजेस पे इसको डायग्नोज किया जाए and treatment of people who are infected. Symptoms mainly affect the skin, nerves and mucous membranes. The disease can cause skin symptoms such as a large discolored lesions on the chest of a person with Hansen's disease. इसके साथ ही हमारी आज की रीडिंग कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Thanks for watching us.